बाहले क्रिशना, क्रिशना, क्रिशना हाहाहाहाहा हाहाहाहा चंद्र माँ ओन चंद्र के कारण में अद्रिशी नहीं हो पाऊंगा मुझे शेगर अतिशेगर यहांसे लौटना होगा तू यहां, क्रिशना हाँ, धुर्टासुर तीन दिन से हर क्षड मैं इस घड़ी के प्रतिक्षा कर रहा था अब तेरे पाप का घड़ा भर चुका है अच्छा हुआ तू स्वयम यहां आ गया क्रिशना आज मैं अपने पूर्वत जंबासुर का प्रतिशोद लेकर जाओंगा सालता नोजा सालता नोजा लेकर जो डोप अच्छा मैं यहां जाओंगा अजर टकाप झाल झाल कान हाँ? क्रिष्ना तेरान ता गया है क्रिष्टे भूँ झाल क्रिष्टे क्रिष्टे युड लग मैं आ गया हूँ कानहा, तुम्हारा दाओ तुम्हें कुछ नहीं होने देगा दाओ यह हुआ योशोधा, इतनी व्याकुल के हो, जी जी, देखिये न, कानह और बर्राम तो यहीं थे, फिर अजानक कहां चले गए तुम्हें चिंतित मत हो योशोधा, जब तक बर्राम और कानह एक साथ है, उन्हें कुछ नहीं होगा कानह, हमें शीग रही धूरता सुर को सम्माप करना होगा, दिन निकलते ही यह और पुना शक्ति शाली हो जाएगा दाओ, अब तो केवल देवी लक्षमी ही, हमें संकट से निकाल सकती है प्रेडाम लक्षमी जाएगा लक्षमी माता देवे लक्षमी हमारी सहायटा कीजिये बन्हेर नवे प्रक्राइब हैं इप पार दो का अगया अवी तो यहिता लक्षमी को मस्तक पर रखने की भूल तुम्हारे पूर्वज जंबा सुरने भी की थी और आज तुम भी उसी भूल के कारण मारे जाओगे आज ए लूल तुम भी दो आज तुम सकता है बाबा देखिये बाबा हम सारा धन पुनह ले आए वो जोतिशी भाग गया थटपती तुमने तो मर्यादा के सारी सीमाए हिलाग थी तुम लोगों ने बहुत अच्छा कारे किया है परंतु कान तुम सबने ये किया कैसे कोकुल वाजयो जाएए आप लोग अपना अपना थन का पात्र ले लीजे अनुस्तेट तुम्हें तड़े से खड़ा दंड बिल्ला चहिए अरे कासी बाते कर रहे हो चिंता मणी पागल हो गया हो क्या और कोकुल वाजयो तुम्हें क्या हो गया है कितने निर्दई हो मेरा उपकार इतनी शिगरता से भूल गए लेकिन मेरा नाम भी सेठ धनुपती है छोड़ूंगा नहीं तुम सब को पता है मेरे पास तुम सब की भूमी रिनी है तुम सब के अंगूठे के निशान लगाया हुआ पत्र है मेरे पास ये देखो देखो तुम सब किन्तु धनु काका इन पत्रों पर तो कुछ नहीं लिखा ये तो रिख्थ है अशा कैसा हो सकता है अशा कैसा हो सकता ये कुन सा चले तेरा ये तेरा ये चले ना तेरी हिमाया ये असंभाव है लाव मित्रों अच्छा हुआ सब पहले की बाती ठीक हो गया अच्छा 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 जुआ अच्छा विधा ये अच्छा साट तुखडे तुखडे कर दूगा मैं, शिद्र करो! कौन है? बाजब कर बेठा है समक्षा मेरे समक्षा! मेरे आपए लौके भी आपए नेंद तो कम से कम चैन से लेने देते कितना मीठा सवपन था किन्तु ये ध्वानी कहां से आ रही है दाओ ये क्या हो रहा है देखो ना कानहा ये धनुपती काका के आदमी जंगल के हरे भरे व्रिक्ष काट रहे है ये तो अनुचत है दाओ ये व्रिक्ष तो हमें खाने को फल और सोने को ठंडी चाया देते हैं इन्हें कटवाकर धनु काका अब क्या करना चाहते हैं सुना है धनु काका कोई यज्य अनुष्ठान करवा रहे हैं लगता है अपने कार्यों का प्राश्चित करना चाहते हैं वो प्राश्चित हम भी तो देखें इन हरे भरे व्रिक्षों को काट कर कैसा प्राश्चित करना चाहते हैं क्या हुआ महाराज आप इतना क्रोध में क्यू है अंत कर रहा है कि इसिक्षण तिरस सर्थ से अलग कर दू गुरु शुक्राचार ने मुझे बताया कि तू मेरे काल का अंत करने के लिए किसी शक्ति का आवान कर रहा है क्यों वही करना चाहता है जो तू सदेव करता आया है मेरे मन के भाई को और भी अधिक्रबल करना चाहता है तू उत्तर दे वो आ गया महाराज कौन आ गया है? महाराज भै और उसका भाई कौन भाई? कौन उसका भाई? कौन उसका भाई? हाहाहाहा हाँ, मैं भै हूँ जब भै की शक्ती विगुणित हो जाती है तब महा भै उसके साथ होता है भै और महा भै जिस और देखते हैं मैं मृत्तिव वहां प्रलाब प्पैलाता हूँ भै महा भै मृत्तिव कृष्णा कृष्णा ओम्त्रयंबगं यजामे सुवनिंपुष्टिवर्धनम अर्वारुक्मिवा बंदनान मृत्यो मृत्यो मृत्या मृत्त्त्त्त्त्त्त्त्त अच्छा तो ये बात है धनू काका इतना बड़ा हवन अनुस्ठान तो मैंने कभी नहीं देखा पूरा गोकुल अच्रज में है बस उन्हें एक ही संदे है कि कहीं तुम पूर्व की भाती इस बार भी गोकुल से ली हुई पूजा सामगरी किसी अन्य साहुकार को तो नहीं बेज़ दोगे शिप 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 शि Amen आरे मुज्ट आपिया ये, आपिया, क्यों क्यों क्यों, आपियो एतनी बड़ी हानी कर दी तुने वैसे ही गोकुल में बाताओं की कमी है और तुने इतनी बड़ी हानी कर दी कि मूझ ओगयों, क्या मुद्रस, इतरआ तुम यहां खड़े-खड़े मेरा मूग क्या देख रहे हैं, इतनी बड़ी हानी हो गई और शेक्रता से गुखल जाओ, जाकर घी और दूद की वेवस्था करो शेक्रता से जाओ, मेरे यग्ग में तूद और घी की नदियां बहनी चाहिए, नदियां, समझे? यह कोई ऐसा अब ऐसा यग्ग नहीं है, महा धनुपती यग्ग है, क्या है तो पूरा का पूरा वन काट देना क्योंकि मेरा यह यग्ग पूरे के पूरे दस दिन चलेगा, और दस दिन से थवन कुंड में अगनी पर ज्विलित होगी जाओ भोले भाले गोकुल वासी और ये चालाग धनुपका कभी नहीं बदलेंगे वन के व्रिक्ष इसलिए काटे जा रहे हैं हमें व्रिक्षों को बचाना चाहिए अन्यथा सारा का सारावन समाप्त हो जाएगा फिर हमें मीठे फल कैसे मिलेंगे काना फिर हम कड़ी दुपहरी में हम व्रिक्षों की छाया के बिना कहां खेलेंगे काना अम और भागरो को तक्याँ है अवरो च्मझ का और वुपहरी में हो लुब हमें कैसे याद किया? गोकल और वहां रहने वाले कृष्णा को नश्ड करना है हमें मेरे पैर हिलके उने रहे? ये क्या हो रहा है? ये क्या हो रहे? मेरे प्रभू प्रभू मेरे रख्या दोरू कौन है कौन है याप पर मैं भै हूँ भै मेरी जाया जहां पड़ती है वहां दुर्भाग्य चाह जाता है अब मैं कृष्णा के गोकूल में आ गया हूँ अब यहां भी लोग मुझसे धर-धर कापेंगी